हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टो माई चैनल इग्णू असाइडमेंट गूँ आप सभी को पता होगा मैंने कर वीडियो डाले तो पता देता हो इग्णू का एक रिस्पोंस आया आपके ओपन बुक क्या फिर ओनलाइन एक्जाम को लिगे जिसमें जो है इग्णू ने साफ-साफ कोविट की तो उसकेस में अगर इग्णू ऑनलाइन एक्जाम के लिए जा सकता है बट इसके चांसे बहुत ज्यादा कम हो गया है कि अब इग्णू ने खुद ही बोल दिया है कि वह जो है आपके एक्जाम्स को ओफ-लाइन ही कंड़ करवाएगा उसे पीछे यह दिया गया है कि जम्मू कश्मी जैसे सेट्स हैं आपका इंटरनेट की अवेलेबल नहीं है जेली सुडेंट है इंटरनेशनली सुडेंट है यह सब इजन देखेंगे अभी सिच्वेशन को देखते वे तो यहीं लग रहा है क्योंकि आपका जैन्वरी जो है पूरा खतम होने वाला है 27 तारिक है तो अभी के लिए तो नोटिस जो इगनू को आएगा इगनू ने साफ सा बोला था कि आपको 15 दिन पहले जो है इनफोर्म कर दिया जाएगा जब भी आपका एक्जाम होते हैं तो या तो आपके फेबलरी के एंड में एंड वीक से या फिर आपके जो है मार्च क स्टार्टिंग से एक्जाम होने के चांसे बहुत जादा है वो भी आपके ओफलाइन यानि की नोर्मल मोड में जिस से इगनू में पहले एक्जाम होते हैं तो उसी फॉर्म में जो है इगनू आपके एक्जाम कंटक करवाएगा या फिर फेबलरी के एंड तक अगर मार्च के बाद कराता है मार्च के मिड में भी हो सकते हैं अगर सिट्वेशन ठीक नहीं होई तो मार्च का मिड भी आप एक्सपेक्टेड डेट लेके चल सकते हैं लेकिन अगर अप्रैल तक कंटक करवाए तो बहुत जादा जो है लेट हो जाए कभी को आपके जून में तो वैसे के मंत में देखने को मिलेगा अगर जैनवरी मां गए तो अच्छी बात है जैनवरी का भी खतमी होने वाला है तो चांसी कम है कि अभी नोटिस आएगा क्यूक्त की वह सब अनाॉंस की जाएगी तो लग तो यही राए कि अभी के मिड में आपकी जो है ग्जाम की डेट का क्या जाएगा चाहती में मार्च में आपके श्वरू होंगे तो अप्रायल तक तो आपके एक्वार्ण चलेंगे और उसके बाद जैसे आपका । अपका एक्वाला होने के लिए आपके 45 नहीं के लग जाता है आपका रिजेट यह चुट क्यों अर। बहुत डीले हो चुके host के एक्ंजाम फाइनल एर वाले स्वेंटस के बीडिए हो चुक ए जिनि सुटेंट के एग्जाम एक दो रह गए थे जिनका पाइनल एरे का एक्जाम में एक दो battle fat फे उनका भी बहुत तो आप अपने प्रिपेशन को जो है बिलकुल भी बीचे मत छुड़िएगा आप तैयार हो जए अपने एक्जाम के लिए जो भी आप अपने प्रिपेशन कर रहे थे आप चालू कर दीजिए आपके एक्जाम जो है बहुत ही जल्द इग्नु कंड़ाने वाल है और इस जो है रिलीस करें गाई ठीक है क्योंकि स्टूरेंट्स को बताना पड़ेगा इसको अपने नोटिस करना होगा तो सबसे अधा मिड तक यापका नोटिस और मार्च के फिक से याप फैब्रेडिके एंड से आपके एक्जाम कंड़ाने यहीं हैं अभी करन सिट्वेशन को देखते हुए आगे चलके देखते हैं सिट्वेशन कैसे होते हैं आपकी कोविड की किस तरह से जो है आपके एक्जाम कौन से तारिक कुछ है कंड़ करवाए जाते हैं